दोस्तों RRB NTPC CBT one previous year question दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे, जो कि स्नातक और गैर स्नातक स्तरीय का जो पिछला बार एग्जाम हुआ था चौदह तीन दो हज़ार इक्कीस का। दोस्तों जो कि daily P Y Q previous year question daily upload किया जाता है, जिससे कि आपकी तैयारी भी बेस्ट होगा दोस्तों, और किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया जिससे आपको पता चलेगा। तो दोस्तों दे, डेली वीडियो देखने के लिए सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, जिसमें कि दोस्तों 30 क्वेश्चन अपलोड किए हैं, नहीं देखे हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। 31 से यदि sine A plus sine B बराबर x, cos A plus cos B बराबर वाई, तो कॉस ए माइनस बी का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए दोस्तों इसका जो है correct answer option number C आएगा, x square plus y square minus two बटा टू। आप लोग सबसे पहले देखिए कि किस प्रकार ये बनाया गया, समीकरण वन और टू मानकर, तो इसका जो correct answer option number C आएगा। चलिए देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, यदि किसी वृत्त की त्रिज्या में पंद्रह प्रतिशत की कमी की जाती है तो उसके क्षेत्रफल में होने वाली कमी ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. क्या होता है दोस्तों वृत्त का क्षेत्रफल, पाई आर स्क्वायर. तो दोस्तों एक सूत्र होता है कि x plus minus x y plus minus x y बटा हंड्रेड होता है। तो दोस्तों ये जो है ना आर स्क्वायर है, तो वही है एक्स वाई का मान दिया गया। तो देखिए पंद्रह प्रतिशत की कमी, तो पहले माइनस पंद्रह, उसके बाद फिर माइनस पंद्रह, क्योंकि दोनों में प्रतिशत होगा दोस्तों माइनस कमी, उसके बाद माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, उसके बाद दोस्तों एक्स वाई यानी पंद्रह इंटू पंद्रह बटा हंड्रेड कर देंगे, ये हो जाएगा दोस्तों माइनस तीस हो जाएगा। उसके बाद ये पंद्रह पंद्रह से गुना करेंगे दो सौ पच्चीस हो जाएगा और बाटा हंड्रेड है तो कितना आ जाएगा तो दोस्तों टू पॉइंट टू फाइव। अगर माइनस कीजिएगा तो दोस्तों कितना आ जाएगा सत्ताईस पॉइंट पचहत्तर परसेंट। कितना का कमी होगा दोस्तों, सत्ताईस पॉइंट पचहत्तर परसेंट। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, आरबीआई द्वारा आवासीय वित्त प्रतिभूतिकरण बाजार के विकास हेतु संगठित समिति के अध्यक्ष कौन है? Correct answer option number D है, हर्षवर्धन। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया दोस्तों असंगत विकल्प का चयन कर, जैसे कांच हो गया, मेज, अलमारी और कुर्सी। इसमें कौन सा दोस्तों अलग है, कांच, अलमारी, मेज और कुर्सी में। दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जो है ना कांच दोस्तों एक अलग चीज़ है, अलमारी, मेज और कुर्सी ये तीन एक समान है। चलिए अगला क्वेश्चन, इंटरनेट का उपयोग, इंटरनेट में खाली स्थान उपयोग किया जाता है किसका प्रयोग दोस्तों, पैकेज स्विचिंग का।
दोस्तों पैकेट स्विचिंग का ऑप्शन नंबर ए, देखिए इंटरनेट में पैकेट स्विचिंग का उपयोग किया जाता है। पैकेट स्विचिंग एक डिजिटल नेटवर्क ट्रांसमिशन प्रक्रिया है जिसमें विभिन्न नेटवर्क उपकरणों के माध्यम से तेज और कुशल हस्ताक्षरण के लिए डेटा को उपयुक्त आकार के टुकड़ों या ब्लैक मेलों तोड़ा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है। दोस्तों दिया गया है कि एक संयुक्त परिवार में नौ सदस्य हैं, M N O P Q R S T और यू है। इस परिवार में तीन विवाहित जोड़े हैं, एन एक चिकित्सक है तथा ओ और पी का भाई है, ओ और ओ और पी का भाई है, क्यू एस की माँ है, टी एम की पत्नी है और एम एस का दादा है। ओ एम की इकलौती बेटी है, यू पी और आर की बेटी है, तो चिकित्सक की पत्नी कौन है? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि एक कुर्सी को पाँच प्रतिशत हानि पर और एक मेज को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचने पर एक आदमी को तीन सौ रुपये का लाभ होता है। यदि वह कुर्सी पाँच प्रतिशत लाभ और मेज को पाँच प्रतिशत लाभ पर बेचता है तो एक सौ अस्सी रुपये का लाभ होता है। तो मेज का वास्तविक मूल्य ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसका correct answer option number A आएगा, चौबीस। आप लोग देख लीजिए किस प्रकार बनाया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग बनाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना देशों द्वारा संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर हस्ताक्षर के माध्यम से की गई। तो देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई दोस्तों? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में, जबकि इसके चार्टर इक्यावन देशों के हस्ताक्षर के माध्यम से हो गई। वर्तमान में शामिल सदस्य देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? इसमें कितने सदस्य है दोस्तों? वर्तमान में एक सौ तिरानवे है। और लास्ट कौन सा है दोस्तों? एक सौ तिरानवे दक्षिण सूडान है। इसका मुख्यालय कहाँ होता है दोस्तों? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिया गया है कि ए और बी एक साथ मिलकर किसी कार्य को अठारह दिन में पूरा करते, बी और सी मिलकर चौबीस दिन में, ए और सी मिलकर छत्तीस दिन में, तो ए बी सी अलग अलग उसी कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे? देखिए दोस्तों ए प्लस बी जो है ना अठारह दिन में करते हैं, बी प्लस सी चौबीस दिन में करते हैं और सी प्लस ए जो है ना छत्तीस दिन में करते हैं। तो ये तीनों का आप लोग एलसीएम निकाल लीजिए, उसके बाद भाग दीजिए, जो आएगा A plus B plus C ये आ जाएगा, A plus B plus C यानी एक दिन का उसका निकल जाएगा एफिशिएंसी यानी क्षमता निकल जाएगा। उसके बाद अलग अलग पुट करके तीनों को अलग अलग निकाल लेंगे, correct answer option number A आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी है।
लंबाई 16 मीटर, चौड़ाई 14 मीटर, ऊंचाई 7 मीटर है, तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? तो दोस्तों घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? टू ब्रैकेट में लंबाई इंटू चौड़ाई प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई प्लस चौड़ाई ऊंचाई इंटू लंबाई होता है। तो दोस्तों आप लोग निकाल लीजिएगा, जो कि लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दिया गया है। तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। देख लीजिए किस प्रकार बनाया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 41 है, यदि कॉस एक्स प्लस वाई बराबर एक बटा two sine x minus y बराबर जीरो, जहां एक्स और वाई धनात्मक न्यून कोण है, x greater than equal y बराबर एक्स के वाई मान, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है, बनाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 40 है, 42, कंप्यूटरों में डी, डिलीट की गई फाइलें में चली जाती है, किसमें दोस्तों? Option number D recycle bin में। जो कंप्यूटर में जो डिलीट होता है दोस्तों, डिलीट करने के बाद वो कहाँ चला जाता है? तो रिसाइकल बिन में चला जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि पांच प्रेक्षणों का माध्य 20 है, यदि एक और प्रेक्षण जोड़ दिया जाए तो माध्य में दो की वृद्धि होती है, तो जोड़े गए छठवें प्रेक्षण का मान। देखिए दोस्तों पाँच का माध्य कितना है? 20, यानी 100 हो गया। उसके बाद एक प्रेक्षण जोड़ दिया यानी 6 हो गया, इसमें कितना की तो दो की वृद्धि हो जाती है, यानी ये 22 हो गया। तो दोस्तों ये छः दूनी बारह हो गया, उसके बाद छः दूनी बारह एक तेरह, कितना का हो गया दोस्तों? 32 का। छठवें परीक्षण का मान कितना हो गया? 32। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 44 है, रवि ने अजय से 50% अधिक धनराशि कमाई, अजय ने मदन से 30% कम धनराशि कमाई, रवि ने मदन से कितने प्रतिशत अधिक धनराशि कमाई? तो दोस्तों आप लोग देख लीजिए, अगर यहाँ देखिए मदन से कितने प्रतिशत अधिक धनराशि कमाई, तो यहाँ रवि हो गया, उसके बाद अजय हो गया, उसके बाद मदन हो गया। तो ये लास्ट देखिए, देखिए अजय मदन से, यानी मदन से तीस प्रतिशत, यदि मदन का मानते हैं दोस्तों हंड्रेड परसेंट, तो तीस प्रतिशत अजय कम है, तो यानी सत्तर हो गया। उसके बाद रवि अजय से पचास प्रतिशत अधिक, यानी सत्तर का पचास प्रतिशत निकाल लीजिए, रवि का निकल जाएगा। उसके बाद पूछ रहा है कि रवि ने मदन से, यानी मदन से कितना प्रतिशत अधिक कमाए, आप लोग निकालिएगा, correct answer option number C आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक त्रिभुज ए बी सी के दो कोण, कोण ए और बी का योग इसके तीसरे कोण के बराबर है, तो तीसरे कोण का मान ज्ञात कीजिए। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है दोस्तों? तीनों कोणों का योग 180 डिग्री का होता है, जिसमें कि कोण, जिसमें कि कोण ए और कोण बी का योग तीसरे कोण के बराबर है। क्या है दोस्तों? तीसरे कोण के बराबर है। तो आप लोग निकालिएगा।
चलिए इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा 90 डिग्री, जिसमें कि अगर मान लीजिएगा समकोण त्रिभुज मानते हैं तो दोस्तों ये 90 डिग्री हो गया और ये कोण और ये कोण क्या हो जाएगा दोस्तों, बराबर हो जाएगा, तो तीसरा कोण का ये हो जाएगा option number A correct answer है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46 है, तीस के तीस हजार के तीस शतांश के तीन शतांश के तीन दशांश के तीन गुने का मान ज्ञात कीजिए। तीस के तीस हजार हजारांश यानी बाटा कर देंगे दोस्तों। देखिए तीस हो गया, तीस के ती, तीन हजारांश यानी तीन बटा हजार हो गया, उसके बाद तीन शतांश यानी तीन बटा सौ हो गया, उस तीन दशांश यानी तीन बटा दस हो गया, इंटू तीन गुना कर दीजिए, correct answer option number B आएगा। अगला क्वेश्चन कहते हैं भीम बेटका गुफा की खोज कब हुई थी? उन्नीस उन्नीस सौ संतावन से उन्नीस सौ अंठावन, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है। प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना की शुरुआत कब की गई थी? ऑप्शन नंबर ए एक जनवरी 2017 में। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की शुरुआत एक जनवरी 2017 में शुरुआत की थी। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49 है, पौधे का संबंध बगीचा से है तो प्राणी का संबंध किससे है? ऑप्शन नंबर बी चिड़ियाघर से। जिसमें कि कथन और निष्कर्ष दिया गया है कि कुछ गुलाब गुलाबी है, सभी गुलाबी सुअर है, कुछ सुअर पक्षी है। तो निष्कर्ष में कुछ पक्षी गुलाबी है, कुछ सुअर गुलाबी है, कुछ सुअर गुलाब है, उसके बाद कुछ पक्षी गुलाब है। तो दोस्तों आप लोग देख लीजिए इसका diagram, correct answer option number B आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है फोर्टी फिफ्टी वन, जो कि दिया गया है रीजनिंग से दोस्तों। ए डी जी को लिखा गया है जे डब्ल्यू टी, तो B H A B E H को क्या किस प्रकार लिखा जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय योजना आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? तो दोस्तों भारतीय योजना आयोग का गठन 1950 में किया गया था, जबकि प्रधानमंत्री योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष थे एक इसका जो है एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह से योजना आयोग का स्थान नीति आयोग कर दिया गया। देखिए सबसे पहले दोस्तों योजना आयोग का गठन कब किया गया था कि 15 मार्च 1950 में योजना आयोग आयोग का इसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री नाम बदलकर 1 जनवरी 2015 में इसका नाम योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया। क्या हो गया दोस्तों? नीति आयोग। आप लोग देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है 53, यदि ग्यारह सौ बासठ को ए बी सी के बीच पर पैंतीस अनुपात अट्ठाईस अनुपात बीस के अनुपात में विभाजित करता है तो इसका correct answer option number B आएगा, उसका रुपया निकालना है। अगला क्वेश्चन है 54, यदि x बराबर इतना y बराबर इतना तो x square plus y square का मान ज्ञात कीजिए।
तो दोस्तों आप लोग निकालिएगा, correct answer option number D आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि चौवालीसवें संशोधन, जो कि चौवालीसवां संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में, और जबकि बयालीसवें संशोधन दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। चलिए चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में भारतीय संशोधन के भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को प्रभावित करता है? ऑप्शन नंबर डी तीन सौ ए, जो कि तीन सौ ए है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना था? 2011 के अनुसार बताना है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि सरकार ने खाली स्थान के वनों के स्थित अभयारण्यों के इक्यानवे बाघ संरक्षित क्षेत्र का दर्जा दिया प्रदान किया, किसको दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी तमिलनाडु को। चलिए अगला क्वेश्चन है, रीजनिंग से दोस्तों, पेन को इस प्रकार आठ लिखा गया है, पेंसिल को किस प्रकार लिखा जाएगा? Correct answer option number D आएगा चौदह। दोस्तों सबका जो कि उसका जो नंबरिंग है लिख कर उसके बाद ऐड कर देंगे सिंगल जीडीज। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है कि एक आदमी सेब के एक निश्चित संख्या में से एक बटा तीन हिस्सा पहले ग्राहक को बेचता है, उसके बाद शेष बचे सेब को एक बटा दो हिस्सा दूसरे ग्राहक को बेचता है, उसके बाद शेष बचे सेब के एक बटा तीन हिस्सा पाँच अधिक से, से सेब तीसरे ग्राहक को बेचता है। अब तीसरे के पास केवल तीन सेब बचा है, आरंभ में उस आदमी के पास कितने सेब है? Correct answer option number C, जो कि दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है। रीजनिंग में दिया गया दोस्तों मैन is mortal, इस इस प्रकार लिखा गया है, इसका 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 कोड दिया गया है, तो इसमें पूछा गया है कि इसका कोड किस प्रकार क्या होगा, कहते हैं मैन जंप्स का इसका जो है ना ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है, आप लोग देख लीजिए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें डेली वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।